कैरियर के 1.5 ton 5 star AC के बारे में बात करेंगे इस वीडियो में। यह जो एसी है इसकी कूलिंग कैपेसिटी कितनी है, यह जो एसी है वो कितना जल्दी हमारे रूम को ठंडा करता है, इसको यूज़ करेंगे तो कितना बिजली बिल आता है, इंस्टॉलेशन में क्या खर्चे लगते हैं और ओवरऑल यह जो एसी है इसकी बिल्ड क्वालिटी कैसी है, वारंटी सर्विस कैसी है इसकी इंडिया में, सारी चीज़ें आपको बताऊंगा। तो वीडियो को पूरा एंड तक देखिएगा इन सारी चीज़ों को जानने के लिए। और अगर आप इस एसी को खरीदना चाहते हैं तो यह एसी आपको ऑनलाइन ही काफ़ी सस्ते में मिलेगा, जिसको कि खरीदने का ओरिजिनल बेस्ट बाय लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। वीडियो के टाइटल पर क्लिक करेंगे तो डिस्क्रिप्शन पर जाएगी, वहाँ पे लिंक मिलेगा, then आप वहाँ से ऑर्डर कर पाएंगे। यह जो एसी है ऑनलाइन ही आपको सस्ते में मिलेगा। बेस्ट बाय लिंक चार पाँच हज़ार रुपये आपको सस्ते मिलेगा, तो डेफिनेटली आप ऑनलाइन लीजिएगा। बेस्ट बाय लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। चलिए हमारे पास जो एसी की कुछ फोटोज़ आपको दिखाते हैं और एसी के बारे में सारी चीज़ें बताते हैं, तो वीडियो में पूरा एंड तक बने रहिए और वीडियो को पूरा एंड तक देखते रहिए। यह कैरियर का 1.5 ton 5 star AC हम 200 स्क्वायर फीट तक के Room Size में यूज़ कर सकते हैं और यह जो एसी है इसमें हमें काफ़ी जल्दी कूलिंग भी मिल जाती है। यह जो एसी है हमारे रूम को ठंडा करने में लगभग 5 से 7 मिनट का समय लगाता है और काफ़ी अच्छे से हमारे रूम को चिल्ड कर देता है। यह जो एसी है इसमें आपको रिमोट में फंक्शन भी मिलता है, फास्ट कूलिंग का भी, टर्बो कूलिंग भी बोलते हैं उसको, और भी बहुत सारे भाषा में अलग अलग चीज़ें बोलते हैं उसको। तो इससे क्या होता है, जैसे आप उस मोड को ऑन करोगे फास्ट कूलिंग को, तो 3 से 4 मिनट में ही आपके रूम को ठंडा कर देगा। तो ये सारी चीज़ें आपको मिल जाती है इस एसी में। इस एसी में आपको कन्वर्टेबल मोड ऑप्शन मिलता है, यानी कि आप इस एसी के कैपेसिटी को कम या ज़्यादा कर सकते हैं अपने अकॉर्डिंग, अपने यूज़ के अकॉर्डिंग बेसिकली। तो यहाँ पे आप इस एसी को 1.5 ton का है ना, तो आप इसको 0.5 ton, 0.7 ton, 0.9 ton, 1.1 ton, 1.3 ton, ऐसे आप इसकी कैपेसिटी को कम ज़्यादा कर सकते हैं। इससे क्या होता है कि कम कैपेसिटी पे आप यूज़ करेंगे तो बिजली बिल जो है वो भी आपको कम आती है। और यहाँ पे हम बात कर ही रहे हैं इसके बिजली बिल के बारे में, तो यहाँ पे अगर आप इस एसी को डेली 8 से 10 घंटे यूज़ करते हैं तो मंथली महीने का जो बिजली बिल होगा वो लगभग 950 रुपये से लेकर के 1000 रुपये के आसपास ही आपको देखने को मिलेगा। तो बिजली बिल जो है वो काफ़ी कम आता है इस एसी में। डेफिनेटली आप इस एसी को लगाइए, आपका खर्चा कम आएगा। साथ ही साथ इसके इंस्टॉलेशन की बात करें तो यहाँ पे इस एसी को लगाने का जो खर्चा है वो लगभग 1400 से 1500 रुपये के आसपास लग जाता है एसी को इंस्टॉल कराने में। तो इंस्टॉलेशन में ये खर्चे आपको होते हैं। आपको बता दूं कि यह जो एसी है इस पर आपको 5 साल की वारंटी इसके पीसीबी बोर्ड पे मिलती है, 10 साल की वारंटी इसके आउटडोर यूनिट पे, और ओवरऑल पूरे के पूरे एसी पे जो इंडोर यूनिट जो एसी होता है उस पर आपको 1 ईयर की वारंटी मिल जाती है। तो वारंटी वाइज कहीं से कोई कमी नहीं है। मेन यूनिट आउटडोर यूनिट होता है वहाँ पर आपको 10 साल की वारंटी मिल रही है और इसकी सर्विस जो है वो इंडिया में काफ़ी ज़्यादा बढ़िया है। तो डेफिनेटली इस एसी की तरफ आप जा सकते हैं। बिल्ड क्वालिटी की बात करें तो बिल्ड क्वालिटी वाइज भी काफ़ी ज़्यादा बढ़िया है और अच्छे ग्रेड के मेटल का यूज़ किया गया है और प्लास्टिक का यूज़ किया गया है इस एसी को बनाने में। और 100% कंडेंसर कॉपर की कॉइलिंग भी इस लैप इस एसी में आपको मिल जाती है। तो 100% कॉपर कॉइलिंग होने की वजह से एसी की लॉन्ग लाइफ ड्यूरेबिलिटी बढ़ जाती है और लंबे समय तक यह एसी अच्छे से चलेगा।
बात करें इस एसी के नॉइज़ लेवल के बारे में तो यहाँ पे यह जो एसी है वो काफ़ी कम नॉइज़ प्रोड्यूस करती है, 44 डेसिबल्स का साउंड प्रोड्यूस करती है, जिससे कि आपको रूम में एसी चल रहा है कि नहीं चल रहा है आपको पता ही नहीं चलेगा, इतना कम साउंड ये प्रोड्यूस करती है। और अगर आप इस एसी को ऑनलाइन लेंगे तो इसकी जो वारंटी वगैरह मैंने आपको बताई वो सारी चीज़ें आपको मिलेगी और साथ ही साथ बॉक्स के अंदर आपको बिल भी मिलेगा और इसकी वारंटी जो ऑल ओवर इंडिया में वैलिड भी रहती है। तो डेफिनेटली आप इस एसी को ऑनलाइन बाई करिएगा, ऑनलाइन ही आपको चार पाँच हज़ार रुपये सस्ते में मिलेगा। और इसको खरीदने का बेस्ट बाय लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैंने दे रखा है, वहाँ पर लिंक मिलेगा, उस पर क्लिक करके आप इस एसी को ऑनलाइन ऑर्डर कर पाएंगे। बात करें इसके कूलिंग कैपेसिटी के बारे में तो पाँच हज़ार वाट की कूलिंग कैपेसिटी के साथ आता है यह एसी और काफ़ी ज़्यादा है अपने बजट में और अपने प्राइस अकॉर्डिंग के हिसाब से, प्राइस रेंज में काफ़ी ज़्यादा बढ़िया कूलिंग कैपेसिटी आपको मिलती है। यहाँ पे आर थर्टी टू गैस का यूज़ किया जाता है इस एसी के मतलब आउटर यूनिट में इसको ठंडा रखने के लिए। इस एसी में आपको फिल्ट्रेशन में मिलता है, P M two point five filter भी इस एसी में आपको मिलता है। तो ओवरऑल काफ़ी ज़्यादा बढ़िया एसी है, डेफिनेटली इसको बाई करिए। बेस्ट बाय लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया है, वीडियो के टाइटल पे क्लिक करिए, डिस्क्रिप्शन पर हो जाएगी, वहाँ पे लिंक मिलेगा, उस पर क्लिक करके आप इस एसी को ऑनलाइन बाई कर लीजिए, ऑनलाइन सस्ते में मिल रहा है।